मेरे भाइयों, क्या आपने कभी एक सेक्सी फोटो देख के खुद से पूछा है कि यार मुझे ये फोटो सेक्सी क्यों लगती है? जैसे कि इस ब्यूटीफुल इंसान को देख लो, इनके बाल देख लो, इनकी स्किन देख लो, इनके आंखों को देख लो, आपको इनके फीचर्स attractive क्यों लगते हैं? क्योंकि ये होती है साइंस ऑफ फर्टिलिटी। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि हमारा मन ना केव मैन के मन से इवॉल्व हुआ है। हम पहले केव मैन हुए करते थे और जो हमें तभी सेक्सी लगता था ना, तभी देखकर जो हमें लगता था कि हाँ यार यहाँ फर्टिलिटी के चांसेस है, यहाँ रिप्रोडक्शन के चांसेस है, अगर इनके साथ मैंने बच्चे बनाए तो मेरे बच्चे भी हेल्दी होंगे, अगर वो वाले चांसेस होते तो हम उन इंसान को फाइंड करते सेक्सी। अभी ये हो गई मर्दों की बात, औरतों की बात भी करते हैं। देखो दोस्तों, जैसे कि मर्द अट्रैक्ट होते हैं फीचर्स की वजह से, औरतें भी अट्रैक्ट होती है मैस्कुलिन फीचर्स की वजह से। फिजिकल फीचर्स भी होते हैं, पर इस वीडियो में हम फैशन के फीचर्स के बारे में बात करेंगे। कुछ ऐसे Fashion Tips और ट्रिक्स जिसकी वजह से आप खुद को सेक्सी बना रहे हो पर आसपास के लोगों को पता भी नहीं कि आप इतने सेक्सी क्यों दिख रहे हो। ये आप लोगों के मन के साथ खेलोगे, आपका भाई सिखाएगा आपका ये खेल। टिप नंबर वन, शर्ट त्रिदेव त्रिमूर्ति। दोस्तों देखो, आपकी शर्ट की गोल्डन ट्रिनिटी होती है। कुछ ऐसे फैक्टर्स को बदल करना आप शर्ट को भी और ज्यादा सेक्स सेक्स कर सकते हो। <laughs> सेक्स नहीं, सेक्सी कर सकते हो। कैसे, मैं सिखाता हूं ना। देखो, पहले तो अपने कॉलर को ऐसे बंद मत रखो। आप घोचू नहीं हो, आप भोपलू नहीं हो, आप मोटू नहीं हो, आप सेक्सी हो। आप अपनी सेक्सी से मर्दानगी वाली गर्दन को दिखाओगे दुनिया को। सेकंड पॉइंट, आप अपने मर्दानगी वाले फोरआर्म्स को दिखाओगे दुनिया को। एंड थर्ड पॉइंट, क्योंकि आप एक जेंटलमैन हो, आप अपने शर्ट पर सरवटे नहीं रखेंगे, आप इस्त्री करोगे खुद के शर्ट को और आप अपने कॉलर के नीचे कॉलर स्टेज रखोगे। क्यों? क्योंकि आपको नीट एंड टाइडी रखना है, पर आपको उसके साथ साथ मैस्कुलिन भी लगना है। इसका लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक ये है कि जैसे एक मर्द अट्रैक्ट होता है विजुअल एस्पेक्ट्स की वजह से, जैसे कि बाल, जैसे कि आंखें, जैसे कि चेहरा, जैसे कि स्किन, उसी प्रकार से विमेन अट्रैक्ट होती है फिजिक की वजह से। इन सब फैक्टर्स को फॉलो करके एक तो आपका फिजिक बहुत ही सेक्सी लगेगा, चाहे आप मोटे हो चाहे आप पतले हो। अपने फोरआर्म्स दिखा के ना कोई भी इंसान ज्यादा मैनली दिखता है। दूसरा पॉइंट, जिस प्रकार का मौसम चल रहा है ना उसी प्रकार के कपड़े पहनो। सुनने में तो सिंपल है पर इतना सिंपल नहीं है मेरे भाई, मैं समझाता हूं। देखो, एक इंसान की चाहत क्या होती है, दिल की चाहत क्या होती है? दिल की चाहत ये होती है कि यार अगर बाहर ठंडी है ना तो उसे गर्मी की ओर जाना है, और अगर बाहर गर्मी है तो उसे ठंडी की ओर जाना है। तो अगर बाहर गर्मी का मौसम है तो आपको ठंडे कपड़े पहनने चाहिए, जैसे कि समर फैशन, जैसे कि लिनन, जैसे कि कूल कलर, और जैसे कि सॉकलेस shoes. अगर आप जूते पहन रहे हो ना, उसके अंदर सॉक्स मत पहनिए, लोफर्स पहनिए, उसके अंदर लोफर सॉक्स पहनिए। बेसिकली लाइट shoes पहनिए जो लाइट मटेरियल से बने गए हैं, जैसे कि क्लॉथ के मटेरियल के shoes. और अगर सर्दियों का मौसम चल रहा है, अगर बाहर बहुत ज़्यादा ठंडी है, तो ऑब्वियसली आपको जैकेट्स पहनने हैं, आपको लेयरिंग करनी है। और नीचे चाहे आप जो भी जूते पहन रहे हो उसके अंदर पहनिए जाड़े से अच्छे से फंकी सॉक्स, क्योंकि फंकी सॉक्स का ज़माना चल रहा है और funky socks match with everything my brother. इसलिए अकॉर्डिंग टू द मौसम dress to be awesome. Next point, smart grown up colour selection. देखो दोस्तों, बच्चे ना कोई भी कलर पहन सकते हैं, पर असली मर्द ग्रोन मैन ना हर कलर नहीं पहन सकते हैं। पहले ना मैं कहता था कि यार आपको जो ब्राइट कलर पहनना है आप पहन लो, केवल नीचे डार्क कलर की पैंट पहन लो, सही दिखोगे। पर अभी ना मैंने वो रूल थोड़ा सा चेंज कर लिया है। अगर आपको और ज्यादा मच्योर लगना है तो मेरे दोस्तों या तो आपको पहनना है व्हाइट या तो डार्क कलर, जैसे कि मैं बोलते रहता हूं।
Mature bag.
और अगर आपको कलर्स पहनने हैं ना, वो होने चाहिए पेस्टल शेड के कलर। पेस्टल शेड क्या होता है? एकदम लाइट, अनसैचुरेटेड, यानी कि कलर की इंटेंसिटी थोड़ी सी कम होती है, थोड़ी सी लो की होती है। देखो अगर आपने सैचुरेटेड कलर पहन लिया, जैसे कि ये ये होता है सैचुरेटेड इंटेंस कलर, बहुत ही ज्यादा ब्राइट है। या ये पीली दीवार देख लो, ये होती है सैचुरेटेड इंटेंस कलर वाली दीवार। अगर आपने ये कलर खुद पे डाल लिए ना, तो मेरे दोस्त आप बच्चे जैसे दिखोगे, ठीक है। चाहे आपकी उम्र जो भी हो, चाहे आपका फिजिक जैसा भी हो, चाहे आपकी दाढ़ी जितनी भी बड़ी हो, आप हो तो बच्चे ही अंदर से। क्यों? क्योंकि इस कलर पहन के ना आप पता है दुनिया को क्या कह रहे हो कि मैं अंदर से ना बच्चा ही हूँ। तो ये ना ज्यादातर विमेन इतना सेक्सी फाइंड नहीं करती। अगर आपको ज्यादा सेक्सी बनाना है खुद को, थोड़ी सी मिस्ट्री रखो खुद की लुक के बारे में, थोड़ा सा ना दुनिया को ये बताओ कि यार मेरे जो अंदर है ना वो मेरे अंदर ही छिपे रहेगा। तो या तो पहन लो वाइट, या तो पहन लो डार्क कलर जैसे कि ये, जैसे कि मैं बोलता रहता हूँ, या तो पहन लो पेस्टल कलर्स। अगला पॉइंट, ये क्या है? ये क्या है? मच्योर बैग। दोस्तों मेरा भाई ना जिसने मच्योर बैग का वीडियो बनाया, उसके लॉजिक में एक्चुअली दम था। आपको मच्योर बैग जेन्युइनली पहनना चाहिए क्योंकि ये भी आपकी लुक में एड अप हो जाता है। देखो दोस्तों, मेरा तो ये मानना है कि जितने आप बड़े होते जाते हो ना, उतना ही आप जिम बैग कम यूज कर सकते हो। अगर आप हर जगह जिम बैग के साथ घूमोगे ना, लोग आपको सीरियसली नहीं लेंगे। अगर आपको मच्योर वाली लुक पानी है तो प्लीज मच्योर बैग खरीदिए। हर दो साल ना ये बैग की ट्रेंड थोड़ी सी चेंज होती जाती है, तो you have to just keep up with the trend. देखो दोस्तों, मेरी पहली रिकमेंडेशन है कि या तो आप ब्लैक बैग ले लो या तो ब्राउन बैग ले लो। हो सके तो पूरे के पूरे लेदर बैग से दूर रहो जो फुल्ली लेदर से बना गया है, क्योंकि आप जानवर को मार के उस बैग को पहन रहे हो, वो भी गलत बात है। पर हो सके ना तो ऐसी फॉ लेदर यानी कि फेक लेदर की बैग ले लो, और या ऐसी ये मटेरियल की सिंथेटिक पर एलिगेंट मटेरियल की बैग ले लो, ब्लैक या ब्राउन या दोनों। पर आपको ये भी याद रखना चाहिए कि एक अच्छे क्वालिटी मच्योर बैग ना कम से कम 2000 या 3000 रुपए की आएगी। अगर उससे कम वाली बैग आपने ले ली ना तो वो ओरिजिनल मच्योर बैग जैसी थी ना वैसी आएगी। देखो दोस्तों, ये बैग दूर से तो बहुत ही जबरदस्त दिखती है, पर अगर आप पास जाओगे ना, इस पर वो ब्रांड का लोगो है और उस ब्रांड के लोगो की वजह से ना इसकी मैच्योरिटी फैक्टर कम हो जाती है, इसकी क्लासीनेस की फैक्टर कम हो जाती है। तो कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए ठीक है, पर अगर आप एक जॉब कर रहे हो, अगर आप एक ग्रोन इंसान हो, तो आपको मच्योर बैग पर डेफिनेटली खर्चा करना चाहिए। और दोस्तों, अगर आपको ऐसी बड़ी बैग नहीं लेनी है, मत लो। आप वो छोटी सी ऑफिस वाली बैग, यानी कि मैसेंजर बैग जिसमें आप लैपटॉप डाल सकते हो, पेन डाल सकते हो, वो वाली बैग ले लो। Always buy a bag according to your needs brother. मेरी नीड्स के लिए ये बैग ज़बरदस्त है क्योंकि मैं ऑफिस से ना डायरेक्टली जिम जाता हूँ, तो यहाँ मेरे जिम के कपड़े भी फिट हो जाते हैं, मेरा खाना भी फिट हो जाता है, मेरा लैपटॉप भी फिट हो जाता है, और ओवरऑल काफ़ी मच्योर दिखता है ये बैग। अगला पॉइंट, जिस प्रकार से आपको बैग पर फोकस करना है ना आजकल के ज़माने में, उसी प्रकार से आपको एक्सेसरीज पर भी फोकस करना है। एक्सेसरीज की बात आए ना तो बहुत सारे बंदे वो ब्रेसलेट्स पहनते हैं, कॉलेज वाले बंदे स्पेशली यंग बंदे ब्रेसलेट्स पहनते हैं। ठीक है यार, मैस्कुलिन ब्रेसलेट्स ऐसे जो फॉल लेदर के बने जाते हैं वो ठीक है, बट उससे भी अच्छा ना होगा कि अगर आपने एक वॉच ले ली ना, smart वाली वॉच जिसमें आप स्ट्रैप बदल सकते हैं ताकि आपके लुक्स भी चेंज हो जाए उस वॉच की वजह से। ऐसी वॉच दोस्तों जो अभी तो ब्लैक स्ट्रैप्ड वॉच है, पर अगर मैंने ये ब्लैक स्ट्रैप निकाल लिया और यहाँ ब्राउन स्ट्रैप डाल दिया तो पूरी वॉच की लुक ही बदल जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार की चेंजेबल स्ट्रैप वाली वॉच पहन लो। इसलिए मैं कहता हूं सबसे मच्योर एक्सेसरी होती है घड़ी, वॉच। इसलिए प्रिफर वॉचेस ओवर ब्रेसलेट्स। जैसे आपने मच्योर एक्सेसरीज पर ध्यान दिया है, उसी प्रकार मच्योर बेल्ट्स और मच्योर लेसेस पर भी ध्यान देना चाहिए। जितनी सिंपलिस्टिक आपकी बेल्ट हो उतनी ज़्यादा मच्योर बेल्ट होती है, और जितने ज़्यादा डार्क आपके लेसेस हो, शू लेसेस हो, उतनी ज़्यादा मच्योर आपके जूते की लुक हो जाती है। अगर आपने सफ़ेद लेसेस पहन लिए कोई भी जूते के साथ, वो थोड़ी सी यंग कॉलेजी लुक हो जाती है, स्पोर्टी लुक हो जाती है। इसलिए go dark, go simple, go minimalistic. जितना मिनिमलिस्टिक आप रहोगे ना, उतना ही ज़्यादा मच्योर, उतना ही ज़्यादा सेक्सी, उतना ही ज़्यादा ज़्यादा attractive दिखोगे। ओके, अगला पॉइंट, लुक्स पर ध्यान दीजिए। ये तो एलिमेंट्स की बात हो गई कि बैग, बेल्ट, शर्ट, पैंट ऐसी होनी चाहिए, बट कोई कोई ना लुक्स ही ज्यादा सेक्सी मानी जाती है, जैसे कि ये look, white shirt, blue jeans, आह इतनी सेक्सी लुक है। अगर आप डेट के लिए जा रहे हो ना तो ये होती है मेरी खुद की go to look for all dates. इसके साथ साथ होती है एक और look which is white T shirt, blue pants. ये जॉगर की भी पैंट्स हो सकती है अगर आपने टी शर्ट पहन ली, या अगर आप डार्क कलर्स पहनते हो तो फिर black T shirt, blue jeans होती हैं बहुत सेक्सी। दोस्तों बेसिकली लुक्स के बारे में जान लीजिए, इस पर भी एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, उस वीडियो को रेफर कीजिए। और अगर आपको फैशन के बारे में और सीखना है, हमारी फैशन नहीं, वीडियो खत्म नहीं हुआ है, वो नीचे डिस्क्रिप्शन में Fashion Playlist लिंक्ड है। पर फाइनल पॉइंट आपको बता देता हूं, और वो फाइनल पॉइंट है ये, अगर आपने टॉप वेयर कॉलर वाली पहन ली यानी कि polo t shirt या शर्ट या वो हाफ स्लीव शर्ट, तो फिर आपके जूते होने चाहिए ऑन द फॉर्मल साइड। या तो फॉर्मल जूते पहन लीजिए या तो लोफर पहन लीजिए उसके साथ। पर अगर आपने स्नीकर्स पहन लिया ना कॉलर वाली टी शर्ट के साथ या कॉलर वाली शर्ट के साथ, वो थोड़ा सा मिसमैच हो जाता है दोस्तों। देखो, अगर आप पोलो पहन रहे हो और अगर आपको स्नीकर्स पहनने ही है तो आपको पहनने चाहिए मिनिमलिस्टिक स्नीकर्स, या तो प्लेन वाइट होने चाहिए बिल्कुल ऐसे, या फिर से डार्क। और अगर दोस्तों आप टी शर्ट पहन रहे हो तो नीचे आपको पहनने चाहिए स्नीकर्स, क्योंकि टी शर्ट की वजह से आपकी लुक हो जाती है मिनिमल, सिंपल, और पूरी की पूरी अटेंशन जाती है आपके जूतों पर, आपके स्नीकर्स पर। इसलिए राउंड नेक और V neck T shirts, go for sneakers, any kind of collar, go for loafers. ये हो गई हमारी बेसिक सेक्सीनेस फैशन रूल्स। देखो दोस्तों, बेसिक कोर आइडियाज दिस कि जितना मच्योर दिखोगे ना उतना ही ज्यादा आपका सेक्सीनेस कोशेंट बढ़ते जाएगा। अब दोस्तों एक चीज़ याद रखिए कि अगर आपको फैशन के साइंस के बारे में और जानना है तो बनाई है ना हमने फैशन की प्लेलिस्ट, जैसे कि मैं पहले वाले पॉइंट में कह रहा था, वो प्लेलिस्ट देख लीजिए। गोलू वाले बटन को प्रेस करके हमें सब्सक्राइब कीजिए। और until next time, see you bros.